नमस्कार, आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। मैं आचार्य पंकज शास्त्री आपका अपने चैनल पर हार्दिक अभिनंदन करता हूं। उपस्थित हुआ हूं दैनिक पंचांग का कार्यक्रम लेकर के। दैनिक पंचांग छब्बीस मई सन दो हज़ार बाईस, आज की तिथि, वार, नक्षत्र, योग, करण की संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। आज का राहु काल का अशुभ समय क्या रहेगा, अभिजीत मुहूर्त और गुलिक काल का शुभ समय क्या रहने वाला है, और आज का जो दिशा शूल है कौन सी दिशा का है, कौन सी दिशा में आज यात्रा करने से आपको बचना चाहिए, इसकी भी हम आपको जानकारी देने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं दैनिक पंचांग छब्बीस मई सन दो हज़ार बाईस। ज्येष्ठ माह, ग्रीष्म ऋतु, कृष्ण पक्ष और कृष्ण पक्ष की आज एकादशी तिथि के साथ सूर्यदेव उदय होंगे। एकादशी तिथि प्रातःकाल दस बजकर के सत्तावन मिनट तक रहेगी, उसके बाद द्वादशी तिथि होगी। आज का वार गुरुवार यानी बृहस्पति वार है। आज रेवती नक्षत्र बारह बजकर के चालीस मिनट मध्य रात्रि तक रहेगा, उसके बाद अश्विनी नक्षत्र होगा। आज का जो योग है वह आयुष्मान योग है, दस बजकर के सोलह मिनट रात्रि तक रहेगा और उसके बाद सौभाग्य योग होगा। बालवकरण दस बजकर के छप्पन मिनट प्रातःकाल तक रहेगा और उसके बाद कौलवकरण होगा। राहु काल का अशुभ समय आज दोपहर एक बजकर के अट्ठावन मिनट से प्रारंभ होगा, तीन बजकर के बयालीस मिनट दोपहर तक रहेगा। बात अभिजीत के शुभ मुहूर्त की करें तो अभिजीत का शुभ मुहूर्त ग्यारह बजकर के इक्यावन मिनट से प्रारंभ होगा, मध्याह्न काल बारह बजकर के छियालीस मिनट तक रहेगा। गुलिक काल का समय आज आठ बजकर के बावन मिनट प्रातः काल से प्रारंभ होगा, दस बजकर के पैंतीस मिनट प्रातः काल तक रहेगा। राहु काल में किसी भी शुभ कार्य को करने से बचना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त और गुलिक काल में सभी शुभ कार्य किए जाते हैं। आज का जो दिशा शूल है वह दक्षिण दिशा का है। आज दक्षिण दिशा में विशेष रूप से यात्रा करने से बचिएगा। यदि आप प्रतिदिन दक्षिण दिशा की ओर यात्रा करते हैं अपने कामकाज के लिए, नौकरी व्यवसाय के लिए दक्षिण दिशा की यात्रा करते हैं प्रतिदिन, तो कोई उपाय करने की आवश्यकता आपको नहीं है। लेकिन किसी विशेष प्रयोजन से, किसी विशेष कारण से आप दक्षिण दिशा की यात्रा कर रहे हैं तो घर से दही का सेवन करके ही दक्षिण दिशा की ओर जाइएगा। और जब भी यात्रा के लिए घर से निकले, देखें जिस भी नासिका छिद्र में से श्वास अच्छी तरह चल रहा हो, गतिमान स्थिति में हो, उसी तरफ के पैर का पहला कदम रख करके यात्रा प्रारंभ करें। इससे यात्रा सुखद व मंगलमय होगी। आज मध्यरात्रि बारह बजकर के चालीस मिनट तक रेवती नक्षत्र होगा। रेवती नक्षत्र के साथ ही पंचक की समाप्ति होगी। पंचक में विशेष रूप से पांच कार्य वर्जित हैं। पंचक में चारपाई बुनना, घास व काष्ठ को इकट्ठा करना, घर की छत डालना, दक्षिण दिशा की यात्रा करना विशेष रूप से वर्जित है। और और अंतिम संस्कार में पंचक शांति अति आवश्यक है।
तो आज रात्रि बारह बजकर के चालीस मिनट तक पंचक का नक्षत्र रहेगा, उसके बाद पंचक की समाप्ति होगी। साथ ही आज अपरा एकादशी का व्रत है। सभी वैष्णव भक्तों को अपरा एकादशी व्रत की बहुत बहुत शुभकामनाएं। जिन दर्शकों का जन्मदिन है, आप सभी दर्शकों को जन्मदिन की ढेर सारी शुभकामनाएं। परमपिता परमेश्वर आपको यश आयु कीर्ति प्रदान करें, यही हम प्रार्थना करते हैं। जन्मदिन पर पूजन जरूर करिएगा। जन्मदिन पर किया गया पूजन व क्रूर ग्रह का दान एक वर्ष तक लाभ देने का कार्य करता है, इसलिए जन्मदिन पर पूजन जरूर करना चाहिए। जिन दर्शकों के आज विवाह वर्षगांठ है, आप सभी दर्शकों को विवाह वर्षगांठ की बहुत बहुत शुभकामनाएं। अखंड सौभाग्य सुख के लिए आप मां पार्वती और भगवान भोलेनाथ का पूजन जरूर करिएगा। आप सभी का दिन शुभ हो, जीवन मंगलमय हो, यही हम मंगल कामनाएं करते हैं। नमस्कार। जानकारी अच्छी लगे तो शेयर अवश्य करिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। ज्योतिष से संबंधित सभी जानकारियों के लिए, समस्त पूजा पाठ के लिए व सभी मुहूर्तों की जानकारी के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा।